भी नहीं कर देते, कुछ नहीं करते। हम कहते सिर्फ हमें
સૌરાષ્ટ્રના દૂરના ગામડાઓમાં ઘણા લોકોએ અમારી પીઠ પાછળ ડ્રાઈવરને પૂછ્યું, આમના આવવાનો શું ફાયદો?
नहीं डरा देते तो क्या करेंगे?
ઘણા બધા લોકો આવ્યા, ફોટો લીધા અને જતા રહ્યા, પરંતુ તેનાથી અમારો તો કોઈ ફાયદો થયો નથી. વીર વિદરકા ગામમાં પંચોતેર વર્ષના ખેડૂત મોહમ્મદભાઈના ઘરે પણ અમને આવી જ વાત નજરે પડી.
આવે એટલે આપણે તો તરત જ વ્યાજ વાજ ઉપાડવાના આવે.
તેમની વીસ વીઘા જમીન છે, પરંતુ ખેતી માટે પાણી ન મળવાને કારણે તેઓ આખા વર્ષ દરમિયાન માત્ર વરસાદના સમયે એક જ પાક લઈ શકે છે. તેમણે કારણ જણાવતા કહ્યું કે નહેર તૂટેલી હોવાને કારણે અહીંયા પાણી નથી પહોંચતું.
बारिश नहीं होती तो कुछ नहीं होता। जब बारिश होती है तो कपा बोएंगे, जुआर बाजरी बोएंगे। अभी के, कैनाल है तो लेकिन कैनाल पूरी टूटी फूटी हुई, पानी है नहीं तो क्या करें। सरकारी कोई मदद नहीं है। वो दो हज़ार रुपये मिलता है तो वो पाँच छः महीना थी वो भी नहीं आया है, नहीं तो दो हज़ार रुपये मिलते हैं सरकार से। कंडम कंडम सब जी रहे हैं, किसान की हालत ऐसी है।
એવામાં ઘરનો ખર્ચો ચલાવવો સહેલું નથી.
घर का खर्चा है, वो लड़की है ना, वो आरोग्य में जाती है तो इसमें चलता है। कुछ बारिश होती तो कुछ आता तो घर में अच्छा चलता है, कोई खुश नहीं है। वो जहाँ मिलता होगा यहाँ मिलता होगा, यहाँ तो कुछ भी नहीं है।
ખેડૂતોએ જણાવ્યું કે ડીઝલ, બિયારણ, દવાઓ, ખાતર વગેરેના ભાવો વધવાને કારણે, પાણી ન મળવાને કારણે અને અન્ય કારણોસર તેમની હાલત એટલી ખરાબ છે કે યુવાનો ગામ છોડીને જઈ રહ્યા છે.
जब जॉब नहीं मिलती है ना तो हमारे यहाँ मेरे जैसे कई इतने गांव में लड़के हैं कि जो खेती बाड़ी है ना उसके कोई देता ही नहीं है, उसकी शादी नहीं होती खेती, क्योंकि सब समझते समझते हैं कि खेती यानी परेशानी, ऐसा मानते हैं सब।
क्यों?
क्योंकि खेती बाड़ी में सब पानी नहीं आता है, कभी ये फसल का भाव नहीं मिलता है, सब महंगा होता है, ट्रैक्टर दवा सब आए उसके ज़्यादा कर्ज ज़्यादा खेती में हो जाता है किसान पे।
સૌરાષ્ટ્ર અને કચ્છમાં પાણી પહોંચાડવા માટે સરકારે ઘણી યોજનાઓ બનાવી છે, પરંતુ લોકોનું કહેવું છે કે અમુક જગ્યાઓએ પાણી પહોંચ્યું છે અને ઘણી જગ્યાએ પહોંચવું જોઈતું હતું તેટલું નથી પહોંચ્યું અને અમુક વિસ્તારોમાં તો બિલકુલ પણ નથી પહોંચ્યું અને તેના માટે તેઓ નહેરોના કામની ખરાબ ગુણવત્તાને જવાબદાર ઠેરવે છે.
ये जो खेत आप देख रहे हैं ये दीपक गढ़वी और मोहम्मद भाई के खेत हैं और ये जो जगह है दोनों किसान बता रहे हैं कि ये कनाल यहाँ पर उसके लिए ये बनी थी, लेकिन अभी ये जगह मिट्टी से और पत्थरों से भरी हुई है। ये कब
ये कैनाल है, नर्मदा का कैनाल है।
ये कब से इस हालत में है?
ये, ये तेरह साल से, जब से बनी है तब से।
तेरह साल से है।
हाँ,
अच्छा, तो अभी मतलब पानी फिर कैसे आप इंतज़ाम करते हैं पानी का?
हम नदी के पास से लाते हैं पानी के लाइन से।
अच्छा।
पानी आता ही नहीं नर्मदा का कैनाल ये टूट गया, फिर रिपेयर ही नहीं हुआ और पानी भी नहीं आता है।
આ ગામથી અમુક કિલોમીટર દૂર નવા કોઈબામાં સિંચાઈ માટેના પાણીની સારી સ્થિતિ છે, પરંતુ ખેડૂતો તેમની ઉપજને મળતા ભાવોથી ખુશ નથી. બજારમાં લસણના ભાવો એટલા ઓછા છે કે રજનીભાઈ પટેલને ત્યાં આ કોથળાઓમાં છેલ્લા અગિયાર મહિનાથી લસણ રાખેલું છે. લસણના ભાવો એટલા ઘટી ગયા છે કે ઘણા ખેડૂતોએ લસણ મફતમાં વહેંચ્યું હોવાના સમાચાર આવ્યા.
लहसुन के भाव की तो कोई सर्रास नहीं होती, इस साल ये था ये था, अगले साल हज़ार रुपया था, उससे अगले साल पच्चीस सौ तीन हज़ार रुपये थे, ये साल सौ डेढ़ सौ रुपया, फिक्स रेट नहीं है।
ગામમાં ઘણા ખેડૂતોએ કહ્યું કે મોંઘવારી હોય કે ઉપજનો યોગ્ય ભાવ ન મળવો કે પછી અન્ય કોઈપણ સમસ્યા હોય, તેમની હાલત દેશના અન્ય ખેડૂતોથી અલગ નથી.
कि पहले मान लो कि हम ट्रैक्टर से हार्वेस्टिंग करते थे तो डीजल का रेट फोर्टी फाइव रुपीज़ था कि सिक्सटी रुपीज़ था, तो जितने पर एकड़ में हमारा हार्वेस्टिंग का कॉस्ट था वो आज दुगुना हो गया। इसके सामने स-, समझ लो कि खाद डीएपी हमारे को सात सौ पचास रुपये में दो तीन साल पहले मिलता था, आज वो चौदह सौ, चौदह सौ रुपये में मिल रहा है। तो जो हमारा इन-, इन्वेस्टमेंट कॉस्ट था वो दुगुनी हो गई और इनकम कॉस्ट डाउन हो गई।
દ્વારકાના આ ગામ ઘચેડીમાં ખેડૂતોએ જણાવ્યું કે પાંચ છ વર્ષથી એટલો બધો વરસાદ પડી રહ્યો છે કે ચારે તરફ પાણી જ પાણી થઈ જાય છે અને ખેતીને ભારે નુકસાન થાય છે.
पहले हमको इंश्योरेंस का पैसा मिलता था क्योंकि, अम, तब किसान को कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना ख़त्म हो गई ना, उसके बाद किसान थोड़ा मजबूर हो गए वो, क्योंकि ये तो उसके बाद तो मुख्यमंत्री किसान बीमा योजना है ना, और उसमें भी एक मर्यादा है कि तैंतीस परसेंट बारिश होगी तो तब आपको पच्चीस हज़ार हेक्टर दीठ मिलेंगे, लेकिन जहाँ पच्चीस परसेंट बारिश होगी उसकी वजह से आपकी फसल बर्बाद होगी तो बीस हज़ार मिलेंगे एक बीघे का। लेकिन इस साल तो ये भी नहीं हुआ है।
અર્થશાસ્ત્રી પ્રોફેસર હેમંત શાહ અનુસાર ગુજરાતમાં લગભગ સાડા ત્રણ કરોડ લોકોનું ગુજરાન ખેતીથી ચાલે છે અને બીજા રાજ્યોની જેમ ગુજરાતમાં પણ જમીનના નાનકડા ટુકડા પર જીવન નિર્વાહ ચલાવતા ખેડૂતોની સંખ્યા સૌથી વધારે છે.
बीजेपी शायद अंतिम 25 साल से ये सोच रही है कि किसान है बड़ी तादाद में, उसमें काफ़ी किसान ऐसे हैं कि जो पटेल कम्युनिटी के हैं। गुजरात के जो पटेल हैं उसमें एक लेउआ है, दूसरे कड़वा है। लेउआ और कड़वा के बीच में काफ़ी संघर्ष पैदा हो गया, तो उनका जो एक यूनिफाइड लीडरशिप था वो नहीं रहा। इसी की वजह से किसानों की ज़्यादा गुजरात सरकार सुनती नहीं है। डरे हुए हैं किसान नेता।
સત્તાધારી પક્ષ ભાજપ ખેડૂતો માટે કરેલા કામોની યાદી ગણાવે છે.
दस साल का किसानों का बजट यूपीए गवर्नमेंट का एक लाख इक्कीस हज़ार करोड़ था। आज गुजरात में एक साल का किसानी का बजट एक लाख साठ हज़ार करोड़ एक साल का है। सौराष्ट्र में सवनी योजना के माध्यम से लगभग 105 डैम भरने शुरू हो गए हैं। दस हज़ार गांव को पीने के पानी की सुविधा हुई है। डीजल के पेट्रोल के दाम भी गुजरात में सबसे कम है। पिछले दिनों में 45 दिन तक गुजरात का प्रमुख जो किसान संगठन है वो यहाँ सेंट्रल विस्टा में आंदोलन पर रहा। 45 दिन कर पूरे स्टेट के किसान यहाँ आए हैं और कहीं-कहीं तो सरकार के कार्यक्रमों में भी बाधा डाली है, उनको रोका गया है।
ગામડાઓમાં અમારી યાત્રા દરમિયાન ખેડૂતોએ મુખ્યમંત્રી તરીકે નરેન્દ્ર મોદીના શાસનને યાદ કર્યો તો અન્ય ખેડૂતોએ અમને દિલ્હીમાં આમ આદમી પાર્ટીના શાસન વિશે પૂછ્યું. પોતાની હાલતમાં પરિવર્તન લાવવા માટે તેઓ આવનારી વિધાનસભા ચૂંટણીના પરિણામોને મહત્વપૂર્ણ માને છે.